प्रश्न, मालविक अग्निमित्रम किसने लिखा था? आपका ऑप्शन है ए भास, बी कविराय, सी बाणभट्ट, डी कालिदास। आपका सही उत्तर है कालिदास। प्रश्न, जिका वायरस किसके द्वारा मनुष्य में संचालित होता है? आपका ऑप्शन है ए चूहा, बी मच्छर, सी झींगुर, डी खरगोश। आपका सही उत्तर है मच्छर। प्रश्न, ग्राफीन क्या है? आपका ऑप्शन है ए कार्बन का अपरूप, बी एक लोकप्रिय ग्राफिक्स सॉफ्टवेयर, सी एक पौराणिक जानवर, डी एक संक्रमित। आपका सही उत्तर है कार्बन का अपरूप। प्रश्न, स्वतंत्रता पूर्व भारत में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? आपका ऑप्शन है A Vijay Lakshmi Pandit, B Sarojini Naidu, C Annie Besant, D Madam Cama. आपका सही उत्तर है एनी बेसेंट। प्रश्न, विश्व तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया जाता है? आपका ऑप्शन है ए वन ई, बी इकतीस ई, सी एक जून, डी तीस जून। आपका सही उत्तर है इकतीस ई। प्रश्न, भीमबेटका की गुफाएं कितने साल पुरानी मानी जाती है? आपका ऑप्शन है ए एक हजार साल, बी पाँच हजार साल, सी तीस हजार साल, डी तीन सौ साल। आपका सही उत्तर है तीस हजार साल। प्रश्न, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की उम्र क्या है? आपका ऑप्शन है ए इकसठ साल, बी तिरसठ साल, सी पैंसठ साल, डी अड़सठ साल। आपका सही उत्तर है पैंसठ साल। प्रश्न, भारत के राष्ट्रपति के पद की शपथ किसके द्वारा दिलाई जाती है? आपका ऑप्शन है ए प्रधानमंत्री, बी लोकसभा अध्यक्ष, सी मुख्य चुनाव आयुक्त, डी भारत के मुख्य न्यायाधीश। आपका सही उत्तर है भारत के मुख्य न्यायाधीश। प्रश्न, निम्नलिखित में से किससे ग्रीन हाउस प्रभाव बढ़ता है? आपका ऑप्शन है A krypton, B carbon dioxide, C nitrogen, D oxygen. आपका सही उत्तर है कार्बन डाइऑक्साइड। प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया कार्बन डाइऑक्साइड को वातावरण से घटाती है? आपका ऑप्शन है ए प्रकाश संश्लेषण, बी बायोडिग्रेडेशन, सी विद्युत अपघटन, डी गैल्वनीकरण। आपका सही उत्तर है प्रकाश संश्लेषण।